जी हाँ, नमस्कार मित्रों, तो अब हम देख लेते हैं सेवनटीन्थ अक्टूबर सोमवार इंडियन एक्सप्रेस जाने लायक चीज़ें क्या थी। मैंने इस ऑडियो नोट के पहले एक फ़ोटो डाला है टेलीग्राम पे, उसको आप देखिए। अपने फाइनेंस मिनिस्टर ऐसा बोल रहे हैं कि rupee is not sliding, dollar is strengthening. रुपया गिर नहीं रहा है बल्कि डॉलर मजबूत हो रहा है। अब आप कहेंगे ये तो कैसे संभव है, मतलब ये गिरा तो दूसरा ऊपर जाएगा ना, वैसा नहीं। आराम से आप उसी फोटोग्राफ को जो मैंने अभी अपलोड किया है देखो। फोर्थ मार्च को डॉलर की वैल्यू थी एक डॉलर के सामने रुपये आते थे सेवेंटी सिक्स, जो एटीन अक्टूबर मतलब मंगलवार तक हो गए एटी टू रुपीज़। तो परसेंटेज वाइज आप देखो डॉलर का प्राइस कितना महंगा हो गया, तो करीब सात आठ परसेंट महंगा हो गया। उसके मुकाबले वन डॉलर की युआन में वैल्यू क्या थी, चार मार्च को थी सिक्स पॉइंट थर्टी टू युआन, जो अठारह अक्टूबर को हो गई सेवन पॉइंट टू युआन। तो परसेंटेज वाइज ये ग्रोथ कितना है, करीब थर्टीन टू फोर्टीन परसेंट। तो यानी कि आप देखो रुपये के मुकाबले डॉलर महंगा हुआ बराबर पर हार्डली सात आठ परसेंट, जबकि युआन के मुकाबले जो डॉलर महंगा हुआ वो कितना है, तेरह चौदह परसेंट। तो ये ऐसा दिखा है कि डॉलर सब करेंसीज के सामने बहुत ऊपर चल रहा है, जबकि भारत का रुपया जो जितना गिर रहा है, तो हम अगर कंपेयर करें कि क्या जितना युआन नीचे गिर गया उसके मुकाबले इंडियन rupee भी क्या उतना नीचे गिर गया, तो जवाब है नहीं। तो बाकी सब करेंसीज के मुकाबले हम लोग ज़रा स्थिर रहे हैं डॉलर के सामने। और डॉलर का महंगा तो इसलिए हो रहा है क्योंकि वो यूएस फेड टेपरिंग के नाम पे उनकी सेंट्रल बैंक, अमेरिका की सेंट्रल बैंक डॉलर सप्लाई कम कर रही है। फॉरेन पोर्टफोलियो इन्वेस्टर वाले ये इंडिया चाइना वगैरह में से शेयर्स बेच के भाग रहे हैं वगैरह कारण है। लेकिन फिर भी हमने अपना बांध जो था नदी पर उसको संभाले रखा है। सिर्फ सात आठ परसेंट का ही चेंज आया, जबकि चीन का बांध तो समझो टूट गया, कितना तेरह चौदह परसेंट हो गया। तो वो ऐसा फाइनेंस मिनिस्टर हमारे जताना चाहते हैं। अब आपको ये भी प्रश्न हो सकता है कि ये कैसे हो गया कि रुपया जितना कमज़ोर हुआ उसके सामने युआन बहुत ज़्यादा नीचे गिर गया, परसेंटेज वाइज कुछ ऐसा दिख रहा है, how is that possible? उसका ये कारण है कि इंडिया के जो एक्सपोर्ट होंगे, service sector export, IT, call centre, BPO या एग्रीकल्चर एक्सपोर्ट, उसके अंदर जो भी प्लस माइनस होना था वो समझो कि ज़्यादातर चीज़ें अगर स्टेबल रही हो उसके मुकाबले चाइना के अंदर कोरोना से लड़ने के नाम पे जो ज़रूरत से ज़्यादा सख्ती और लॉकडाउन कर दिया है, तो उनका प्रोडक्शन बहुत कम हो गया होगा, जिसके चलते शायद हो सकता है वो पहले जितना एक्सपोर्ट ही नहीं कर पा रहे, उनका बहुत ज़्यादा एक्सपोर्ट डाउन हो गया हो। तो ये कुछ ऐसी स्थितियाँ हो सकती है कि जहाँ पर कोई एक करेंसी ज़्यादा गिरी हुई लगे और हमारी मतलब उनके मुकाबले थोड़ी कम गिरी हुई लगे परसेंटेज वाइज। खैर अभी इस पर और बहुत दिमाग लगाएंगे नहीं हम लोग, क्योंकि जनवरी फरवरी 2023 में नया Economic Survey जो आएगा उसके अंदर एक चैप्टर होता है एक्सटर्नल सेक्टर, उसमें ये पूरा साल का यही वैल्यू, फिर इसके साथ जुड़े जो थियोरेटिकल कंसेप्ट्स हैं नीर और रीर, nominal effective exchange rate, real effective exchange rate के मुकाबले क्या स्थिति थी, वो सब हम तब आराम से समझ लेंगे। खैर तो ये था पेज वन उसमें एक दूसरा भी समाचार है, Digital banking unit DBU 2022 के Budget में अनाउंस किया था कि क्योंकि आज़ादी के 75 इयर्स हो रहे हैं तो हम लोग 75 Digital Banking Units खोलेंगे। ये क्या चीज़ है उसके वास्ते भी मैंने टेलीग्राम में ये ऑडियो नोट के पहले जो फ़ोटो डाला है वो आप गौर से देखो। उसमें एच डी एफ सी ने कुछ जगह पर ऐसे Digital Banking Unit खोले, उसकी फ़ोटो डाली। आप ज़रा उसको इमेज क्लिक करो, जूम इन करके देखो तो पता चले तीन चार बूथ या कियोस्क लगाए हैं। एक बूथ ऐसा है कि जिसमें आप पैसा डिपॉजिट कर सकते हैं, दूसरा बूथ ऐसा है जो एटीएम जैसा है जिसमें आप पैसा विड्रॉ कर सकते हैं, तीसरा बूथ ऐसा है जिसमें आप अपनी पासबुक रखेंगे तो उसमें वो अपडेट कर देगा कि कितना पैसा आपने डाला है, निकाला है वगैरह। ऐसा ही चौथा पांचवा जो होगा कि उसमें आप कुछ एप्लीकेशन फॉर्म डाल सकते हैं या उसमें टाइप करके अपना नया बैंक अकाउंट खोल सकते हैं वगैरह वगैरह। तो ऐसी सब डिजिटल फाइनेंशियल सर्विसेज, फिर कोई ऐसा भी उसमें कियोस्क हो सकता है जहाँ पर आप अपने बैंक अकाउंट को एक्सेस करके उसमें से आपको जो इंश्योरेंस पॉलिसी का प्रीमियम भरना है, म्यूचुअल फंड में पैसा इन्वेस्ट करना है, शेयर मार्केट में लगाना है, वो सब काम हो। और साथ ही साथ गवर्नमेंट की जो अलग अलग योजनाएं होंगी, जैसे प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि पीएम किसान, जिसमें आपको सिक्स थाउजेंड rupee का फार्मर को पैसा दिया जाता है हर साल, या फिर ये प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना कि जहाँ पर आप अपने पॉकेट से fifty five to two hundred rupees pay करेंगे, सरकार भी अपने पॉकेट से fifty five to two hundred rupee pay करेगी और ये पैसा एल आई सी में इन्वेस्ट होता है। एल आई सी आगे पैसा लगाएगा, जब आप रिटायर होंगे तो आपको हर महीने थ्री थाउजेंड रुपीज़ का पेंशन मिलता है। आप मर जाएंगे तो आपकी हस्बैंड या वाइफ को फिफ्टीन हंड्रेड रुपीज़ का पेंशन मिलता है। तो ये प्रधानमंत्री श्रम योगी मानधन योजना। तो ऐसा सबका भी जो एनरोलमेंट करना होता है तो ऐसे कोई दफ्तर में जाके, ऑफिस में जाके आपको सब फॉर्म में लिखा पढ़ी करनी होती है। अपना आधार कार्ड नंबर दिखाओ, बैंक की पासबुक का नंबर लिखवाओ, कुछ ऑथोराइजेशन के सिग्नेचर दे दो कि हर महीने तुम्हारे बैंक अकाउंट से fifty five to two hundred rupees काटेंगे वगैरह। तो ये जो भी ऐसे छोटे मोटे हज़ारों काम होते हैं वो सब आप बिना ह्यूमन इंटरफेस के ऐसे इंटर, इंटरनेट इनेबल्ड कियोस्क की मदद से खुद कर सको, वो सुविधा होगी, उसको हम कहेंगे Digital Banking Units. Of course वहाँ ऐसा नहीं कि कोई आदमी नहीं होगा, सिक्योरिटी गार्ड भी होगा, एक दो क्लर्क मैनेजर टाइप के लोग भी होंगे जो आपको गाइड करेंगे, हेल्प करेंगे, बट ज़्यादातर काम आप खुद से ही कर सके, that is the idea. तो इससे क्या है, फाइनेंशियल इंक्लूजन बढ़े, बैंकिंग नेटवर्क की रीच ज़्यादा बढ़ सके, क्योंकि हर जगह हम बहुत सारे लोगों को नौकरी नहीं दे सकते, क्योंकि खासकर सरकारी बैंकों में वैसे भी प्रॉफिटेबिलिटी कम हो रही है, non performing asset, bad loan की प्रॉब्लम है, so they require less staff के जरिए ज़्यादा आउटपुट कैसे करे, तो ये फ़ायदा कर सकता है। इस बहाने गांव वाले उसमें आएंगे, कुछ नया देखेंगे, सीखेंगे, तो वो भी सब घर बैठे भी मोबाइल इंटरनेट से अपना इंटरनेट बैंकिंग करें, so then it will also help the economy. क्योंकि जितनी आप डिजिटल पेमेंट यूज़ करेंगे तो कैश का प्रभुत्व कम होगा, तो उस हिसाब से ब्लैक मनी का इन्फ्लुएंस भी कम होगा, कर चोरी कम होगी, क्योंकि सरकार बैंकिंग सेक्टर पे नज़र रख सकती है कहाँ से पैसा आया गया वगैरह। So like that it can help improving government tax resource collection, जिसकी मदद से वो वेलफेयर स्कीम चलाए और टारगेटेड रूप से किसान को सब्सिडी का पैसा जाए। बहुत सारे आयाम आप जोड़ सकते हैं, so it will help like that. आगे बढ़ते हैं पेज टू।
मित्रों, G20 की समिट जो 2023 में 2023 में इंडिया में होने वाली है, उसमें अलग अलग ट्रैक होते हैं, वो शेरपा ट्रैक, Economy ट्रैक वगैरह, वो पहले के एक आध बार हमने पढ़ा था। उसमें एक होगा culture Track. तो सांस्कृतिक मामलों के जो मिनिस्टर होंगे, ऑफिसर होंगे, आपस में कोई टूरिज्म की बात करने के लिए कहीं पर मिले तो कौन सी जगह पर मिलेंगे, अलग अलग प्लेसेस वो आइडेंटिफाई करिए सरकार कि कर्नाटक में Hampi, मध्य प्रदेश में Khajuraho, उत्तर प्रदेश में आगरा का किला और ताजमहल, उड़ीसा में कोणार्क का सूर्य मंदिर, ऐसे कुछ चार पांच जगह पर थोड़ी थोड़ी मीटिंग्स करवाएंगे, ऐसा वो सोच रहे हैं। अभी से हम लोग इस पर तैयारी नहीं करेंगे, दो कारण है। एक तो आप आर्ट कल्चर पढ़ रहे हैं तो आपका ये सब पहले से रेडी होना चाहिए, और दूसरा कि अगर समिट होने वाली मान लो शायद अगले साल, तो तब तक ये लिस्ट फाइनल होगा तो कोई ना कोई एक्सप्लेन सीरीज बना देगा तो हम पढ़ लेंगे। तो आगे बढ़ो। फिर कुछ बात है कि यूक्रेन वॉर के चलते जो वहाँ से विदेशों में एक्सपोर्ट होता होगा उस वीट और दूसरे एग्रीकल्चर आउटपुट में कमी आई तो भारत का वीट एक्सपोर्ट वो पहले से डबल हो गया। लेकिन उसमें चिंता का विषय आप जानते हैं कि भारत के ही मार्केट में शॉर्टेज हो जाए गेहूं की वगैरह वगैरह। तो खैर वो भी बॉल बाय बॉल कमेंट्री बहुत दिमाग नहीं लगाएंगे, पहले भी हम कई बार उसको देख चुके हैं और अगले साल Economic Survey वापस से उसको बोल देगा। फिर आगे बढ़ते हैं तो पेज थ्री फोर फाइव में कुछ नहीं, पेज सिक्स में कुछ corruption रिलेटेड एथिक्स की केस स्टडी बनाते हैं। एक ऐसा है कि Railway की एक कंपनी है I R F C, उसका जो chairman and managing director C M D था, उस पर यह आरोप है कि उसने अपने पद का दुरुपयोग किया है, कि वो अपने ही घर में रहता था और ऐसा दिखाता था कि मैं तो होटल में रुका था तो ये मेरा होटल का बिल तुम भर दो, मतलब सरकार में कंपनी में बिल जमा कर देता था। फिर उसकी घर में टॉवेल ख़रीदा हो, ग्रोसरी, वेजिटेबल, ड्राई फ्रूट, दिन के सारे खर्चे वो भी वो सरकार के नाम पे ही फाड़ देता था और सब उनके सर पे बिल चढ़ा के कि ये तो मेरे ऑफिस के खर्चे हैं। फिर उसने अपने ही घर को बोला कि ये तो गेस्ट हाउस है और उसमें जो भी टीवी, फ्रिज, वॉशिंग मशीन वगैरह फिट करवाए वो भी सरकार के नाम पे बिल फाड़ दिया। फिर उसने ये कहा कि मैं तो Railway की कंपनी का ये जो बड़ा बॉस हूँ तो मुझे ब्रिटेन भी कुछ स्टडी करने के लिए जाना है, तो उसने दस साल का यूके का वीज़ा करवाया और वो दस साल का वीज़ा करवाने की फ़ीस लगी नाइन्टी एट थाउजेंड rupee, जबकि उसकी नौकरी तो मुश्किल से तीन साल में ख़त्म ही होने वाली थी। तो दस साल का वीज़ा मतलब मैं रिटायर होने के बाद भी घूमता रहूँ और वो सब का अभी से इंतजाम हो जाए, मेरा वीज़ा की फ़ी नहीं भरनी पड़े वगैरह, तो मतलब कोई हद ही नहीं छोड़ी, हर जगह पर उसने सब मज़े किए। तो अब Railway मिनिस्टर ने उसको सस्पेंड कर दिया है और इंक्वायरी चल रही है। तो इसमें हमको सबक क्या लेना है, मतलब इसकी केस स्टडी एक तो बन सकती है कि सपोज़ आप ही Railway के अकाउंट ऑफिसर हैं और आपको पता चलता है कि आपकी ये जो सरकारी कंपनी है इसमें ऐसी धांधली हो रही है, आप कुछ हाईलाइट करने की कोशिश करते हैं तो ऊपर से ये जो साहब हैं वो प्रेशर डालते हैं कि तुम्हारी तबादला करवा दूंगा, ट्रांसफ़र करवा दूंगा, दूर अरुणाचल प्रदेश भेज दूंगा, तो आप क्या करेंगे? हाँ, तो आप फाइनेंस मिनिस्ट्री, सी ए जी वगैरह को लिखेंगे ये जो भी गलत हो रहा है, क्योंकि अल्टीमेटली ये टैक्स पेयर और कॉमन सिटीजन का पैसा है जो ये उड़ा रहे हैं, so it is not ethical conduct वगैरह। और दूसरा ये भी सोचना है कि ये Railway की कंपनी के इतने बड़े चेयरमैन हो तो इसकी तो अच्छी खासी सैलरी होगी, वैसे भी बहुत सारे उसको फैसिलिटी मिलती होगी। फिर भी ये जो अनएथिकल जो कैरेक्टर होता है व्यक्ति का कि बस मुझे और पैसा चाहिए, ग्रीड, लालच का कोई अंत नहीं हो सकता, ये सब हम यहाँ से देख सकते हैं। इसके मुकाबले हो सकता है कोई क्लास टू, क्लास थ्री, मतलब group B, group C level का ऑफिसर हो, वो शायद ईमानदारी से और अच्छे से काम करता हो। फिर दूसरा corruption का ऐसा मामला कि पंजाब के एक भूतपूर्व मंत्री, उस पर कुछ विजिलेंस और corruption की इंक्वायरी चल रही थी, तो उसने वो विजिलेंस कमीशन के ऑफिसर को ये कहा कि मैं आपको पचास लाख रुपए देता हूँ और मेरा केस रफा दफा कर दो, लेकिन वो ऑफिसर ने उसको ही अरेस्ट कर दिया कि तुम मुझे रिश्वत दे रहे हो। तो फिर उसकी फ़ोटो है कि जहाँ पर वो रो रहे हैं ऐसा। आगे बढ़ते पेज सेवन, एडवर्टाइजमेंट काम के नहीं। पेज एट, पेज एट में एक तो वही ये सब भारत में खाना महंगा हो रहा है, climate change के चलते भी food production कम हुआ है तो महंगाई बढ़ रही है। फिर वो ब्रिटेन के अंदर प्राइम मिनिस्टर ने फाइनेंस मिनिस्टर को नौकरी से हटा दिया, पर कुछ नया जानने लायक नहीं उसमें। क्वांटम कंप्यूटिंग, उसके लिए ये जो क्वांटम एंटेंगलमेंट वगैरह के लिए जो नोबेल का 2023 का अवार्ड मिला, तो यहाँ पर एक कॉलम है। अब कॉलम लंबी है लेकिन उसका जिस्ट तो बहुत छोटा है। वो ऐसा कहता है अभी जो अपनी बाइनरी कंप्यूटर है जीरो एंड वन, उस हिसाब से जो भी उसके 256 या 128 के जो इंक्रिप्शन कोडेक्स कोड्स होंगे, अगर क्वांटम कंप्यूटिंग बहुत ज़्यादा आगे बढ़ गया तो वो ऐसा होगा कि ऐसे ज़ीरो और वन बाइनरी कंप्यूटर को चुटकी बजा के हैक कर देगा, चाहे आप जितना भी पासवर्ड और इंक्रिप्शन और उसमें जो लगा दो आप। तो इसलिए वक्त की ज़रूरत यह है कि हमने ऐसे क्वांटम कंप्यूटर के साइबर अटैक से बचने के लिए अपनी सब टेक्नोलॉजी को बेहतर करना होगा। इसके लिए वैसे तो भारत सरकार कदम उठा रही है, लेकिन चीन की सरकार वो तो खुद ही कि हम कैसे क्वांटम साइबर अटैक करें ऐसा रिसर्च करवा रही है, और भारत के खिलाफ करे ऐसा वो डबल जोर से रिसर्च करा रही है। तो हमारे को दूसरे टेक्नो डेमोक्रेसीज जैसे यूएसए वगैरह या जो भी जर्मनी वगैरह जो इस पर रिसर्च करें उनके साथ हाथ मिलाना होगा और उनकी टेक्नोलॉजी को एक्वायर करके अपनी Cybersecurity को क्वांटम साइबर अटैक से बचाना होगा, ये हमारी ज़रूरत होगी। हाँ, तो यही अपना mains पेपर थ्री के अंदर जो है Cybersecurity में लिखने लायक मुद्दा। आगे बढ़ते हैं पेज नाइन, तो प्रोफेसर अशोक गुलाटी जो एग्रीकल्चर साइंटिस्ट है और उसकी कॉलम लिखते रहते हैं, इस पर मैंने हालांकि एक दो दिन पहले वो मीम पोस्टर बना दिया था कि क्योंकि फूड एग्रीकल्चर ऑर्गेनाइजेशन FAO जो रोम इटाली के अंदर है उसका जन्म दिवस है सिक्सटीन अक्टूबर को, इसलिए हम इसे सिक्सटीन अक्टूबर को World Food Day, विश्व खाद्य दिवस के रूप में मनाते हैं। और उसी दिन World Food Prize भी दिए जाते हैं जो आयोवा स्टेट इन यूएसए में दिए जाते हैं। इस बार मिला है वो महिला कौन है, Cynthia Rosenzweig, और climate change की food production पर क्या असर होती है उस मामले में उनको अवार्ड दिया गया है। बस तो उसी चीज़ को रिपीट करते हुए उन्होंने कहा हाँ क्या climate change की प्रॉब्लम है। अब एक दो डेटा ही दिए हैं, कुछ खास दिल बाग बाग हो जाए ऐसा इस बार लिखा नहीं कि अपना जो भी ग्लोबल वार्मिंग हो रहा है ग्रीन हाउस गैस एमिशन के चलते, उसमें 28% ग्रीन हाउस गैस एमिशन तो ये खेती बाड़ी के चलते ही हो रहा है। तो हम जब ये बात करते हैं नहीं climate change से एग्रीकल्चर ख़राब हो जाएगा, तो आपने ये भी बात करनी होगी कि climate change होने का एक कारण एग्रीकल्चर खुद है कि वही इतना ग्रीन हाउस गैस एमिशन कर रहा है। तो हमें इस पर रिसर्च डेवलपमेंट की ज़रूरत है, लेकिन एग्रीकल्चर पे कितना रिसर्च हो रहा है, यूनियन और स्टेट का कुल मिलाकर पैसा जोड़े तो भी 0.6% ऑफ our agriculture GDP वो जा रहा है रिसर्च डेवलपमेंट में और उसको बढ़ाने की ज़रूरत है। फिर दूसरे कॉलम वो साईं बाबा, जी एन साईं बाबा जो कुछ उसको जेल में रखा था, रिहा करेंगे कि नहीं, पर वो इतना मुझे काम का नहीं लगे। फिर एक कॉलम है faith and public health disconnect. वो आप जानते हैं अमेरिका के अंदर गर्भपात एबॉर्शन किया जा सकता है कि नहीं, महिलाओं को अधिकार है कि नहीं, तो क्रिश्चियनिटी में एबॉर्शन को गलत माना जाता है और ऐसे ही इन्फ्लुएंस के चलते उनकी जो कानून बन रहे हैं उसमें ये सब की मनाही होगी, ये बात चल रही है। तो उसी के आसपास चर्चा है, लेकिन नया जानने को कुछ नहीं। पेज 10 एक्सप्लेन सीरीज़, एक तो चीन की ये नई जो कम्युनिस्ट पार्टी की समिट हो रही है, लेकिन कुछ खास जानने लायक नहीं। फॉर General Studies पॉइंट आप पॉलिटिकल साइंस ऑप्शनल है तो और पढ़ सकते हैं। चाइना की wolf warrior democracy, wolf warrior democracy, माफ़ कीजिए, चाइना की वुल्फ वॉरियर डिप्लोमेसी, डेमोक्रेसी नहीं डिप्लोमेसी, वो ऐसा कि उनके जो राजदूत होते हैं, डिप्लोमेट होते हैं, वो लड़ झगड़ के और ज़बरदस्ती जो एग्रेसिव स्टांस रखते हैं उसको कहा गया वुल्फ वॉरियर, लेकिन इसके चलते उनके सब रिश्ते ख़राब हो रहे हैं वगैरह वगैरह। ये तो हम पहले भी पढ़ चुके हैं। फिर एक्सप्लेन सीरीज़ है meat and milk from plants, plant based meat products वो सब बायोटेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करके बनाया जाए तो विराट कोहली, एम एस धोनी ऐसी सब कंपनियों में, स्टार्टअप कंपनियों में इन्वेस्ट करें, इसलिए चर्चा में। उसी तरह दूध, तो दूध की जगह मतलब गाय भैंस का दूध की जगह ओट, आलमंड, सोयाबीन, कोकोनट का दूध पिया जाए, वो हेल्थ के लिए अच्छा है, उससे ग्रीन हाउस गैस एमिशन कम होता है कंपेयर टू कि गाय भैंस से जो दूध बनाया जाता है वगैरह। तो सब बातें अब वैसे मैंने पढ़ा, लेकिन साइंस टेक का क्वेश्चन निकल के आया ऐसा जोरदार, उसने मतलब बायोटेक्नोलॉजी के कोई कीवर्ड्स दिए हों, कैसे बनता हो उसकी बात की हो, वो नहीं, बस आंकड़े दी, इतने डॉलर का है, इतने डॉलर का है वगैरह, तो मज़ा नहीं आया कुछ। बिडेन ने कल जो कहा था कि पाकिस्तान की न्यूक्लियर पॉलिसी में कोहेशन नहीं है, डर का माहौल है, डेंजरस है, पर वो भी हमने देख लिया। अमित शाह ने हिंदी मीडियम में मेडिकल एमबीबीएस कोर्स की किताबें लॉन्च की, वो भी हमने पहले देख लिया था। पेज 12 पे कॉलम्स कुछ काम के नहीं। पेज 13 मित्रों, climate change के चलते पाकिस्तान में जो इतनी ज़्यादा बाढ़ आ गई, उससे एक और भी बड़ा प्रॉब्लम आ गया है कि उनके सारे कब्रिस्तान वो पानी में अभी भी डूबे हुए हैं और उनके जो इतने सारे नए और लोग मर गए तो उनको दफनाए कहाँ, क्योंकि कब्रिस्तान तो पानी में डूबा हुआ है। तो ये एक और बड़ी समस्या हो रही।
खैर इसका कोई एमसीक्यू नहीं बनता, पर ये mains में जब आप climate change की बात करते हो तो सोचो क्या बीतती होगी उन परिजनों पर कि जो एक तो पहले ही परेशान है और ऊपर से ये और ज़्यादा नई परेशानी। तो ये लंबा लंबा जब आप निबंध में बात करते हैं एनवायरनमेंट के बारे में, देन यू ऐड सम और वैल्यूज़ एंड फिलोसॉफिकल थिंग्स, तब सोचने के मुद्दे हैं। पेज 14 Digital Banking Unit, वो तो मैंने शुरुआत में ही आपको बता दिया। उसके अलावा ड्राफ्ट टेलीकॉम बिल की बॉल बाय बॉल कमेंट्री काम की नहीं। UPI यानी यूनिफाइड पेमेंट इंटरफेस, कि जिसकी मदद से हम ऑनलाइन पैसा ट्रांसफ़र करते हैं, bank to bank account transfer होता है। तो भारत में तो हम इसके मज़े ले सकते हैं, बट व्हाट इफ़ आप Europe में घूमने गए, वहाँ पर आपने यूरो डॉलर में पेमेंट करना है, आपने जो भी कुछ नया गिफ्ट लिया, चॉकलेट खरीदा कुछ, तो क्या वहाँ पर भी हम ये UPI बेस्ड मोबाइल ऐप की मदद से ट्रांसफ़र कर सकते हैं पैसा? The answer is yes, it will become possible. वो ऐसा होगा कि सपोज़ आप यूरोपियन यूनियन में कहीं घूम रहे हैं, फ्रांस में, आप पानी पूरी खा रहे हैं या उसका जो ब्रेड खा रहे हैं, पिज़्ज़ा खा रहे हैं, तो उसका क्यूआर कोड होगा, आप उसको स्कैन करेंगे, आप अपने UPI वाले जो भी मोबाइल ऐप है आपका, एक्सिस या एचडीएफसी या भीम ऐप है या कुछ, so it will scan it और वो पैसा ट्रांसफ़र करेगा। हालांकि उसमें कुछ शर्तें होंगी कि आपने मान लीजिए दो सौ रुपये ट्रांसफ़र किए तो फिर बैंक वाला उसको यूरो करेंसी में कन्वर्ट करेगा और फिर जो यूरो करेंसी में उसका फ्रांस का या जर्मनी का जो शॉपकीपर है उसको ट्रांसफ़र होगा। तो ये जो करेंसी कन्वर्जन हुआ उस पर बैंक वाले फॉरेक्स कमीशन की फ़ीस लेंगे। और फिर कौन कौन सी संस्था है, बेलेनुक्स और ये वो, तो इतना जनरल नॉलेज भी पढ़ना नहीं है, बेसिक सिद्धांत आपने समझ लिया। भारत की तरफ से कौन है, National Payment Corporation of India, NPCI ये खेल करेगी। Europe की तरफ से कौन सी कंपनियां हैं, बेलेनॉक्स है या, तो वो सब इतना जनरल नॉलेज काम का नहीं। प्रोडक्शन लिंक्ड इंसेंटिव की रोज़ बॉल बाय बॉल कमेंट्री आए, हम पढ़ने नहीं बैठेंगे। ओपेक ग्रुप जो ऑयल का प्रोडक्शन कम करके और उसका महंगा करना चाहते हैं, वो भी रोज़ पढ़ने नहीं बैठेंगे। अगले साल Economic Survey आने तो भाई उसमें सब होगा पूरे साल का। पेज 15 स्पोर्ट्स, 16 स्पोर्ट्स, कुछ मज़ा नहीं आया। तो ये था न्यूज़पेपर सोमवार का। तो अभी एक ही बचता है मंगलवार का। नाउ लेट अस सी आज मैं मंगलवार भी ख़त्म कर सकता हूँ कि नहीं, क्योंकि अगर कर दिया तो मेरा बैकलॉग ख़त्म। तो ये जो सीबीएसई सीरीज़ मैंने शुरू की थी, करंट बैकलॉग समाप्ति एंडेवर या एक्सपीडिशन, अब मैंने फुल फॉर्म बनाया था, मैं खुद भी भूल गया। तो ये सब IAS ऑफिसर इतनी सारी योजना के फुल फॉर्म बनाते हैं, उनको कितने याद रहते होंगे। Anyways, see you next time.